हेलो दोस्तों, अब हम lohaghat से अपना सफ़र आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि कल हमने बताया था पिछले एपिसोड में कि lohaghat लोहावती नदी के किनारे स्थित है। थोड़ी सी जानकारी है मुझे, उसके आधार पर मैं आपको बता सकता हूँ कि भारतीय राज्य uttarakhand के champavat जनपद में स्थित यह शहर एक नगर पंचायत भी है और हिल स्टेशन के रूप में भी प्रसिद्ध है, जो मनोरम प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण, इतना अधिक जैसे कि आप देख भी रहे होंगे देवदार के घने वृक्ष, इतनी मनोरम छटा है कि यह पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित कर ही लेता है। इसके चारों ओर छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरा नगर पौराणिक एवं ऐतिहासिक दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान रहा है। जैसा कि आप देख भी रहे होंगे कि कितना सुंदर मनोरम वातावरण है। champavat जनपद से यह लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जो टनकपुर तवाघाट राष्ट्रीय राजमार्ग में जो लोहावती नदी पड़ती है, उस नदी के किनारे देवीधार, फोर्ती, मायावती, एवट माउंट, मानेश्वर और बाणासुर का किला, झूमाधूरी आदि विशेष धार्मिक एवं ऐतिहासिक स्थलों के मध्य स्थित होने से इस नगर की सुंदरता और बढ़ जाती है। जनपद का यह मुख्य शहर, जहां से ग्रामीण क्षेत्रों का आवागमन होता है, प्रमुख व्यापारिक स्थल भी है, इसलिए इसे जनपद champavat का हृदय स्थल भी कहा जाता है।
देवदार वनों से घिरे इस नगर की समुद्र तल से ऊंचाई लगभग 5500 फीट है, अर्थात लगभग 1700 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। 1841 में यहाँ पर एक टूरिस्ट आया था, बैरोन नाम का, तो उसने यही आश्चर्य व्यक्त किया था कि भारत सरकार इस जगह को अपना ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में विकसित क्यों नहीं कर रहा है। अगर आप चंपावत आने का प्लान बना रहे हैं तो lohaghat अवश्य आइए। lohaghat देख करके आपका मन प्रफुल्लित हो जाएगा। चंपावत जिला भी, कुछ चंपावत के बारे में भी बता देता हूँ कि यह पहले अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में हुआ करता था, जब uttarakhand राज्य अलग नहीं था, ये उत्तर प्रदेश में ही था। उस समय चंपावत जो है अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में लगता था। सन 1972 में यह हिस्सा पिथौरागढ़ में चला गया, यानी इसको पिथौरागढ़ ज़िले से जोड़ दिया गया। तो 15 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को इसको स्वतंत्र जिला घोषित कर दिया गया। uttarakhand में संस्कृत और धर्म की उत्पत्ति की जगह के रूप में चंपावत को जाना जाता है। चंपावत भूमि नागा और हिंदू पौराणिक कथाओं में वर्णित किन्नर का जाना जाता है। इस क्षेत्र में खस राजाओं का भी शासन रहा है।
गर्मियों के दिनों में इस समय अगर आप जाएंगे तो गर्मियों के दिनों में lohaghat बुरांस के फूलों से भरा हुआ रहता है। बुरांस के फूलों का एक वीडियो मैंने पहले भी डाला था। जो फूलों का रस निकाला जाता है यहाँ पर अर्क, वो बताते हैं हार्ट के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। मैं कुछ लेकर भी आया था। बहरहाल कुल मिलाकर के अगर आप चंपावत आने का प्लान कर रहे हैं तो lohaghat अवश्य आइए। lohaghat की सुंदरता और यहाँ पर जो देखने लायक स्थान है जैसे बाणासुर का किला, मायावती का आश्रम, ये बहुत ही नज़दीक हैं। ये सारी चीज़ें देख कर के आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें आप यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हैं आकर के। और अब मैं पहुँचने वाला हूँ चंपावत, क्योंकि lohaghat से चंपावत की दूरी अधिक नहीं है। और ये मैं चंपावत शहर में प्रवेश कर गया हूँ। चंपावत स्टेशन पर, बस स्टैंड पर हमारी गाड़ी रुकेगी और वहीं पर हम अपने इस ब्लॉग की समाप्ति करेंगे। फिर चंपावत से आगे जब बढ़ेंगे तो वो हमारा होगा अगला ब्लॉग। चंपावत शहर भी खूबसूरत लग रहा है। पहाड़ों पर तो जितने भी नगर शहर बसे हुए हैं अत्यंत खूबसूरत हैं और इन्हीं की खूबसूरती जब लोगों के मनों को लुभाती है तो व्यक्ति अपने आप खिंचा चला आता है। लोग अपने आप को रोक ही नहीं पाते हैं यहाँ आने से। लोगों की गर्मियों की छुट्टी, आराम से गर्मियों के दिन कट जाते हैं, बच्चे भी खुश हो जाते हैं आकर के। तो साल में एक बार अवश्य किसी भी हिल स्टेशन पर जाइए, बहुत आनंद आता है। दिमाग की काफ़ी उलझनें दूर हो जाती हैं कुछ समय के लिए, यानी उसको भी एक रेस्ट मिल जाता है, आराम मिल जाता है। और मैं आ गया हूँ चंपावत बस स्टैंड पे और मैं अपने ब्लॉग को यहीं समाप्त करूँगा।
और ये देखिए बस स्टैंड भी काफ़ी बड़ा बना हुआ है, जैसे पहाड़ों के उस पर। और champavat एक बिल्कुल मैदानी शहर लग रहा है, क्योंकि इसमें पहाड़ियाँ बहुत दूर दूर तक हैं, यहाँ आसपास नहीं है। ये देखिए uttarakhand परिवहन निगम बस स्टैंड champavat, काफ़ी बड़ा ग्राउंड है बस स्टैंड का। हिल स्टेशन को देखते हुए काफ़ी बड़ा बस स्टैंड है। साफ सफाई तो uttarakhand की पहचान है, यहाँ पर आपको गंदगी तो मिलेगी ही नहीं। चलिए आप भी एंजॉय कीजिए और हम अब अपने ब्लॉग को यहीं पर समाप्त करते हैं। अब मैं अपना ब्लॉग यहीं समाप्त करता हूँ। आप देखते रहिए यूट्यूब चैनल ehasas prakrati ka। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।